स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आपको पहले पढ़ाया था कि हम forest act 1927 पढ़ रहे हैं और मैंने उसमें फॉरेस्ट की डेफिनेशन बताई थी। इसके साथ साथ हमारा forest act 1927 में काइंड्स ऑफ फॉरेस्ट हैं। हमारे तीन टाइप के, अ, अ, तीन टाइप के फॉरेस्ट होते हैं, reserved forest, village forest and protected forest. हम उनको आज एक एक करके उनको डिस्क्राइब करेंगे। Reserved forest, the reserved forest क्या होता है? State government may constitute any forest land और waste land which is the property of the government. क्या इसका मतलब ये है कि फॉर जो स्टेट गवर्नमेंट है उसका पूरी तरीके से जो फॉरेस्ट लैंड है उस पर उसका पूरी तरीके से अधिकार होता है। उस पर जो भी चीज़ प्रोड्यूस होगी, चाहे फिर वो कैश्यू होता है या फिर तंबाकू होता है, कत्था होता है, उस पर पूरी तरीके से अधिकार किसका होगा? स्टेट गवर्नमेंट का अधिकार होगा। इसमें एक केस है Indian wood product company limited versus state of UP. Even factory made katha और cashew is a forest produce within the meaning of section two four of the act. Section two four of the act के मुताबिक जो भी उसमें छोटी से छोटी चीज़ या बड़ी से बड़ी चीज़ जो रिजर्व फॉरेस्ट में, अ, पैदा होती है वो सारी की सारी किसका अधिकार होगा? वो स्टेट गवर्नमेंट का अधिकार होता है वो। जैसे हमारा एक और केस है Mahendra Lal Jaini versus state of UP. A notification under section 4 is required to be published in the gazette and unless it is to publish it is not effect. जब भी कोई भी लैंड जो है वो फॉरेस्ट लैंड बनाया जाता है या फिर विलेज लैंड बनाया जाता है, प्रोटेक्टेड लैंड बनाया जाता है, उसमें अंडर सेक्शन 4 के तहत, तहत उसमें जितनी भी, अ, एरिया होता है वो पहले उसमें ऑफिशियल गैजेट में उसको डिस्क्राइब करना पड़ता है। अगर वो ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश नहीं होता है तो उसका कोई इफेक्ट नहीं होता है। ठीक है, साले भाई मुला मोहम्मद वर्सेस ये state of Gujarat and others, no one can claim right over the reserve forest area. जो भी रिजर्व फॉरेस्ट एरिया में कोई भी या तो लैंड हो गया या वेस्ट लैंड हो गया या फिर कोई भी चीज़ पैदा होती है उस पर पूरी तरीके से अधिकार स्टेट गवर्नमेंट का होता है। नेक्स्ट है हमारा विलेज फॉरेस्ट। विलेज फॉरेस्ट भी ऐसा सेम होता है जैसे रिजर्व फॉरेस्ट होता है, पर लेकिन जैसे मैंने पहले ही आपको बताया था कि विलेज फॉरेस्ट में कुछ हिस्सा होता है जो हम किसको दे देते हैं, जो एक ये मान लिया जाता है कि इस पे कुछ टाइम के लिए जो है वो कुछ लोग रह सकते हैं, विलेज बनाया जा सकता है, वो पूरी तरीके से नहीं होता, वन टेंथ हिस्सा जो होता है उसको हम विलेज बनाया जा सकता है। तो इसमें क्या है, the state government may assign to any village community the right of government to over any land which has been constituted reserve forest and may cancel such assignment और forest assigned shall be called the village forest. इसमें स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ हिस्सा जो होता है वो विलेज के लिए उसमें रख देती है, जिसमें पूरी तरीके से अधिकार तो गवर्नमेंट का रहता है, पर लेकिन उस लैंड पर जो है वो कुछ हिस्सा रिजर्व फॉरेस्ट का होता है और कुछ हिस्सा विलेज फॉरेस्ट का होता है। उसमें पूरा अधिकार, पूरी तरीके से अधिकार जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का होता है और स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो उसको असाइनमेंट को वो कैंसिल भी कर सकती है। The state government may make rule for regulating the management of village forest, prescribing the condition under which the community और other forest produce or pasture and their duty for the protection and improvement of such forest.
इसमें जो भी उगाया जाता है, चाहे वो विलेजेस की तरफ से उगाया जाए या फिर कुछ भी, इस पे जो विलेज फॉरेस्ट होता है, जो विलेज फॉरेस्ट होता है उस पर जो भी चीज़ उगाई जाती है वो सारी की सारी किसके तहत होती है, वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर वो सारी की सारी चीज़ें आती है, उस पर सारा स्टेट गवर्नमेंट का ही अधिकार होता है, ठीक है। जो है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, थर्ड है हमारा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। ये क्या है, the state government may be notification in the official gazette declare to any forest land और waste land which is not included in a reserve forest but which is the property of the government और over which the government has proprietary rights और to the whole और any of the forest produce of which the government is entitled. इसमें प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट भी ये कुछ हद जो है रिजर्व फॉरेस्ट की तरह होता है। इसमें भी जो भी चीज़ होती हैं वो सारा एक तरीके से प्रोटेक्शन में रखा जाता है और उसे पूरी तरीके से अधिकार जो होता है वो स्टेट गवर्नमेंट का अधिकार होता है। इसमें एक ऑफिशियल गैजेट में ये डिक्लेयर किया जाता है, पब्लिश किया जाता है कि जितना भी एरिया है वो सारा का सारा एरिया जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है और इस पर पूरी तरीके से जो इस पर चीज़ें उत्पन्न होती हैं उसे पूरी तरीके से किसका अधिकार होता है, उस पर गवर्नमेंट का अधिकार होता है। Forest land and waste land comprise in any such notification shall be called a protected forest. इसमें एक ही डिफरेंस है जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है और रिजर्व फॉरेस्ट है कि इसमें जो भी चीज़ें लैंड होती हैं या फिर वेस्ट लैंड होता है, इन सबको एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया जाता है कि ये एरिया है पूरी तरीके से जो है ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में हो चुका है और ये सारा एरिया वो स्टेट गवर्नमेंट का आता है। अगर हम जैसे बोलते हैं कि चंदन की लकड़ी है उसकी तस्करी हो रही है या फिर और लकड़ियों की तस्करी हो रही है, तो उसमें क्या है, उसमें इस चीज़ को क्या दिया जा सकता है, इसमें सज़ा दी जा सकती है क्योंकि वो एरिया जो है और जो सामान है जितना भी वो सारा स्टेट गवर्नमेंट के अंडर वो आता है। No such certification notification shall be made unless the nature and extent to the right of government and of private person in forest land और waste land comprise therein have been inquired into and recorded. में ये बोला गया है कि अगर नोटिफिकेशन नहीं दिया जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस पर स्टेट गवर्नमेंट का अधिकार नहीं रह जाता, ठीक है। And extent of the right of government and of private person in over the forest land और वेस्ट लैंड। अगर इसमें नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता है तो वो हम बोल नहीं सकते हैं कि पूरी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट का माल है या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये फॉरेस्ट प्रोटेक्टेड लैंड किया गया, इसमें कोई प्राइवेट पर्सन जो है वो भी उस पर वेस्ट लैंड पर अपना अधिकार जमा, अपना अधिकार उस पर जमा सकता है, ठीक है। एक केस है Virli Lalji Patel and company Jabalpur versus state of MP. The state government has empowered to make rules for regulating the cutting, sawing, conversion और removal of trees. Penalty are prescribe for acting in contravention of the prohibition contained in earlier part of the act.
इस केस में ये बोला गया है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो पूरी तरीके से जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है उसमें अपने हिसाब से वो रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकती है कि कब कब जो है इसमें लकड़ी की कटिंग होनी है, ठीक है, कब कब यहाँ पे जो है ट्रीज़ को काटा जा सकता है और अगर कोई भी बंदा जो इनका उल्लंघन करता हुआ पाया गया तो वो किसके लिए अधिकार होगा, वो सजा के लिए अधिकार होगा। नेक्स्ट है हमारा FOREST CONSERVATION ACT 1980 है। जब जैसे हमने पढ़ा है डिफॉरेस्टेशन क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है जंगलों को काट काट कर साफ़ करना और उसको अपने यूज़ के लिए बनाना। तो यहाँ पे इसलिए बनाया गया है फॉरेस्ट जब एक्ट बना 1927 तो उसमें लोगों को इतना नहीं समझ में आया कि ये किस कंडीशन पर यहाँ पर प्रोहिबिशन हो सकता है, इसलिए यहाँ पे forest act, FOREST CONSERVATION ACT 1980 बनाया गया कि जंगल, जंगलों को बचाने के लिए जो एक्ट बनाया गया। जैसे कंजर्वेशन मीन्स क्या है, preservation and protection of existing forest. Conservation का सिंपल मीनिंग है जंगलों को बचाओ और उनको प्रोटेक्ट करो, उनको फॉरेस्ट को, ठीक है। अब इसके, इसको बनाने के पीछे उद्देश्य क्या था, object of the act, the act has been passed with the view to check the deforestation which had been taking place in the country और in large scale. Day by day है जंगलों को काटा जा रहा है और उसे हमने पढ़ा था कि डिफॉरेस्टेशन से, जंगलों को काटने से क्या-क्या तकलीफ़ें बढ़ सकती हैं, ठीक है। एक तो नेचर, एक तो हमारा नेचर ख़राब होता है, हमारे जो एटमॉस्फेयर है वो ख़राब होता है, राइट, और उसकी वजह से जो क्लाइमेट चेंजेस होता है वो होता है ख़राब। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ये FOREST CONSERVATION ACT बनाया गया। The act is to provide for the conservation of forest and for matters connected therewith और the ancillary और इंसिडेंटल there to. ये एक्ट बनाया गया जंगलों को बचाने के लिए, उनको कंजर्वेशन करने के लिए। ये मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ ये वाला FOREST ACT में कि इस केस में बोला गया है कि फॉरेस्ट की एक्चुअली में डेफिनेशन क्या है। जो forest, the term forest land will not only include forest as the dictionary meaning only jungle, ठीक है। इसमें ये बोला गया है कि एनी एरिया, जो भी एरिया वो रिकॉर्ड में, जैसे हमने बोला है कि पब्लिश किया जाता है नोटिफिकेशन पे, एनी एरिया जो रिकॉर्ड में दिया गया है कि ये पर्टिकुलर एरिया जो है वो गवर्नमेंट के अंडर आता है, वो एज ए फॉरेस्ट जो है वो घोति-, घोषित कर दिया गया है, ठीक है, जंगल घोषित कर दिया गया है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पर वो सारा एरिया जो है वो जंगल माना जाएगा वो। नेक्स्ट है हमारा non forest purpose. Non forest purpose क्या होता है? The term for non forest purpose has been defined as breaking up और cleaning of any forest land और पोर्शन।
नॉन फॉरेस्ट का मतलब क्या है? जो भी फॉरेस्ट एरिया है उसको पूरी तरीके से, उसमें जो पेड़ पौधे हैं उसको पूरी तरीके से काट कर उसको साफ करके उसका जो एरिया है फॉरेस्ट लैंड और पोर्शन उसको नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए बनाना, उसको अपने आम लोगों के लिए उसको यूज़ करना। The cultivation of tea, coffee, spices, land, horticulture crops और मेडिसिनल प्लांट्स, ठीक है, उसमें जितने भी प्लांट्स वगैरह लगाए गए हैं, चाहे वो टी के हैं, कॉफ़ी के हैं या फिर मसालों के हैं, प्लांट्स हैं, इन सबको काट लेना। Any purpose other than the reforestation, ठीक है, रिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या है? जंगलों को काटना, और रिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या है? जंगलों को बचाना, उसमें और ज़्यादा से ज़्यादा घने जंगल बनाना। तो यहाँ पे हम नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए हम डेफिनेशन पढ़ रहे हैं। वो सब काम जो जंगलों को बचाता है वो सारा क्या है? वो नॉन फॉरेस्ट पर्पस है, ठीक है। अब इसमें सेक्शन टू में जो क्लियर किया गया है कि नॉन फॉरेस्ट पर्पस क्या नहीं है, क्या क्या चीज़ें उसमें इंक्लूड नहीं होती हैं, तो section two further clarify that the non forest purpose do not include any work relating और एंसिलरी टू द कंजर्वेशन, ठीक है, कोई भी ऐसा काम जो जंगलों को बचाता है, development and management of forest and wild life, उनको डेवलप करता है, मैनेज करता है किसी चीज़ को जो फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ है, ठीक है, फॉरेस्ट लाइफ है और वाइल्ड लाइफ है, उनको मैनेज करता है। Namely the establishment of check post, fire lines, wireless communication and construction of fencing, bridges, dam, water holes, trench marks, boundary marks, pipeline और अदर लाइक पर्पस, राइट। उसमें से कोई भी ऐसा एस्टेब्लिशमेंट करना जो नॉन फॉरेस्ट पर्पस क्या है, एस्टेब्लिशमेंट करना, चेक पोस्ट हो गया, फायर लाइंस हो गई, वायरलेस कम्युनिकेशन को बिछाना है, ठीक है, हम, अ, उसकी, अ, टेलीफोन की लाइनें बिछाते हैं, पुल बनाना, डैम बनाना, ठीक है, उसमें ट्रेंच मार्क्स करना, बाउंड्री लगाना, पाइपलाइन लगाना, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब चीज़ें जो हैं वो नॉन फॉरेस्ट के अंडर नहीं आती हैं ये, right. If there is a violation of section 2 by anyone, he will be punished with simple imprisonment for a period which may extend to 15 days. हमने सेक्शन 2 में पढ़ा है क्या क्या चीज़ें होती हैं नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए जो नहीं आती हैं नॉन फॉरेस्ट पर्पस में। अगर उन सब चीज़ों का कोई भी उल्लंघन करता है तो उसको 15 दिन के लिए पनिशमेंट उसको दिया जा सकता है, ठीक है, simple imprisonment which may extend to 15 days. अब इस केस में है T N Godavaram Trinamool versus Union of India. The Supreme Court observe that the establishment of sawmill has always has treated as the non forest purpose, ठीक है।
अगर मान लो वहाँ पे किसी ने सौ मिल लगानी है, सौ मिल मतलब क्या होता है, वहाँ पे मान लो किसी ने कारपेंटर काम करना है या फिर लकड़ियों का काम करना है, तो उस कंडीशन में वो सौ मिल के अंडर, वो जो सौ मिल है वो नॉन फॉरेस्ट पे ट्रीटेड नहीं, वो जो है नॉन फॉरेस्ट में ट्रीटेड किया जाएगा, वो नॉन फॉरेस्ट पर्पज़ के लिए होगा। It has all also been clarified by the court that unlicensed sawmill established prior to sixteen cannot be permitted to the operate even if it is located 150 meter from nearby forest. All mining activity inside national park or non-forest activity and cannot be permitted. 1980 में हमारा ये बना हुआ है नॉन जो हमारा फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है वो 1980 में बनाया गया था। तो इस केस में बोला गया सबसे पहले तो जो सौ मिल है वो नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए, वो नॉन फॉरेस्ट पर्पस में ट्रीटेड की जाती है। अब इसमें बोला गया कि पूरा क्लियर किया गया है कि जो भी सौ मिल के लिए लाइसेंस चाहिए, अगर वो अनलाइसेंस्ड है और वो 16 जुलाई 1981 के बाद बनाई गई है तो वो क्या है, वो परमिसेबल नहीं है। अगर चाहे वो जो है जंगलों से 150 मीटर की दूरी पर है तभी भी वो अनलाइसेंस जो है वो परमिसेबल नहीं है, क्योंकि वो गैर कानूनी तरीके से की सौ मिल की जा रही है वो, ठीक है। और वो सब ऑल माइनिंग एक्टिविटी, जो माइंस की एक्टिविटी है जो national park wild life sanctuary के अंडर की जा रही है, ठीक है, वो जो नॉन फॉरेस्ट एक्टिविटी है वो सारी परमिसेबल नहीं होती है। यहाँ पर हमारा फिनिश हो जाता है, यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं हमारा फॉरेस्ट है। नेक्स्ट हम यूनिट फोर्थ हम स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। यूनिट फोर्थ में हम।